मैं तो उस film बनाने वालों से सरफ इतना जानना चाहता हूँ क्या ये documentary है या क्या ये subscription film है अगर ये documentary है तो फिर हाम मान के चलेंगे कि इसमें जो आपने दिखाया सही दिखाया है लेकिन film बनाने वाले भी कहते हैं कि it is based on reality but it is not a documentary उसमें तरह तरह के जूट विखाए गए हैं बिल्खसूस उस वक्त की हकूमत के बारे में हकीकत ये है कि जब ये वाकिये हुए जब कश्मीरी पंडित यहां से निकल गए उस वक्त फारूक अब्दुल्ला वजीरियाला नहीं था उस वक्त गवनर राज था जगमोहन साब ग कौन खड़ा था बीजेपी बीजेपी की हकूमत थी मरकज में जब कश्मीरी पंडित यहां से चले गए तो यह कूँ नहीं दिखाते हो आप पिक्चर में फारूक अब्दुल्ला को तो आप दिखाते हो लेकिन वीपी सिंग के पीछे बीजेपी को क्यों दिखाते हो वीप कॉम ने कुर्बानिया नहीं दी अगर कश्मिरी पंडित मरे हैं हमें उसका बेहत अफसोस नहीं होना चाहिए था लेकिन क्या कश्मिरी मुसल्मान नहीं मरें क्या कश्मीरी सर्दार नहीं मरें अगर यहां लोग घर से निकल गए बेघर हुए तो उसमें सब मजभब के लोग शामिल हैं मुसल्मानों ने भी अपनी मकाने छोड़के कश्मीर छोड़के कुछ तो अभी तक वापस नहीं आए हमारे सिख भाई बहन वह भी चल चोड़के गए हमारे कश्मीरी पंडित भाई बहन भी चोड़के गए हमें असबात का अफसोस है और हम कहते हैं आप माहौल ऐसा बनना चाहिए कि ये वापस आएं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि वो जो लोग ये पिक्चर बना रहे हैं वो इन लोगों की वापसी चाहते हैं शायद इस पिक्चर से वो चाहते हैं कि ये लोग हमेशा के लिए बाहर रहे हैं लेकिन हमारी जब तक नैशनल कॉंफरेंस है हम उस के सिपाई हैं वर्कर हैं जिन्हों ने हमें ये नारा दिया शेरी कश्मीर का क्या इर्षाद हिंदू-मुस्लिम सिक इतिहाद हम उस बात पर काइम हैं और उस जम्मू कश्मीर को हम दुबारा काइम देखना चाहते हैं नैशनल कॉंफरेंस अभी आप देखिए न आप मैं ज् जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए अपनी आवाज जो है वो बुलंद करने जम्मू कश्मीर के हकुक दुबारा हासिल करने के लिए हम अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं और लोगों के दर्मियान अपना तालमेल जो है उसको बनाए रखने में हम पूरी जो है अपनी कोश गरमाया जा रहा है किस मकसद से गरमाया जा रहा है वो मैं कह नहीं सकता हूं अब हमें तो जैसे मैंने कहा हमारी जिम्हेदारी तो सिर्फ नैशनल कॉन्फरंस तक है मेरी कोशिश और मेरे साथियों की कोशिश यही रहेगी कि हम जमात को मजबूत करें बाकी वजीर आजम साहब यहां आके क्या कहेंगे क्या करेंगे या अमिच्छा साहब क्या करेंगे उस पर हम नजर लगाए हुए बैठें यह सवाल पी एजीडी का है आप पी एजीडी के लीडियों